तो चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ अड्डा सारण में। फिर मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके। आज से हम 31 क्वेश्चन नंबर 31 से लेके आज हम टोटल एक सौ उनचास तक प्रश्न देखने वाले हैं। थोड़ा सा वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिए, लाइक में कंजूसी करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जो है जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए क्लास को हम शुरू करते हैं और आज का जो है पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपका सामने जो है दिख रहा है, ये पहला क्वेश्चन ये है, ठीक है। थोड़ा सा इसको मिटा देते हैं, इन सभी को मिटा देते हैं। और क्वेश्चन कह रहा है कि बल की इकाई क्या है। बल की इकाई हमसे पूछ रहा है कि बल की इकाई क्या होती है। तो देखिए बल बराबर क्या होता है, फोर्स बराबर होता है द्रव्यमान गुना में त्वरण, यानी कि एम गुना में क्या होता है, द्रव्यमान गुना में त्वरण। द्रव्यमान का क्या होता है, मास का क्या होता है, किलोग्राम। ये क्या होता है, त्वरण होता है। त्वरण का होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि kilogram metre per second square क्या हो जाएगा, इसका इकाई हो जाएगा। तो ऑप्शन बी जो होगा ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा है कि बल फोर्स की एसआई यूनिट क्या होता है। तो बल का एसआई यूनिट क्या होता है, तो बल का एसआई यूनिट जो होता है ये आपका न्यूटन होता है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें बहुत ज़्यादा ये नहीं करना। चलिए निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा और उसकी एसआई सही रूप से सुमेलित नहीं है, सही रूप से सुमेलित नहीं है पूछा जा रहा। अब देखिए frequency hertz, magnetic flux tesla, pressure pascal, electric conduct siemens, ये भी R R B N T P C 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो चुंबकीय फ्लक्स का जो होता है ये क्या होता है, वेबर होता है। चुंबकीय फ्लक्स का होता है वेबर होता है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स का टेस्ला, यही क्या हो जाएगा, सही नहीं होगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ये जो है सुमेलित नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक आप जरूर कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि विस्थापन का एसआई इकाई क्या होती है। तो विस्थापन का एसआई यूनिट क्या होता है, इकाई। ये देखिए ग्रुप डी 2018 में पूछा गया प्रश्न है। तो विस्थापन यानी कि मान लीजिए कोई वस्तु यहाँ है, यहाँ आ गया, तो यही तो विस्थापन हो गया, यानी कि डिस्प्लेसमेंट, तो ये मीटर में होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है विभवांतर की एसआई इकाई क्या होती है। विभवांतर की एसआई इकाई की बात की जाए तो विभवांतर का एसआई यूनिट जो होता है ये आपका वोल्ट होता है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी देखिए ग्रुप डी 2018 में दो बार पूछा गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। विभवांतर हमारा हो गया, विभवांतर का ऐसा मात्रक वोल्ट होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि चुंबकीय फ्लक्स का एसआई इकाई क्या होता है। तो चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का क्या होता है, वेबर होता है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई इकाई वेबर होता है। ये एनटीपीसी 2021 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए दो शिफ्ट में दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया। तो क्वेश्चन देखिए साइंस के क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं हर सकते चुंबकीय फ्लक्स का क्या हो जाएगा? वेबर हो जाएगा। फैराडे जो होता है, फैराड की बात की जाए तो ये धारिता का होता है, पास्कल की बात की जाए तो ये दाब का होता है, और आपका हेनरी जो है ये प्रे, प्रेरक तत्व जो होता है उसका हेनरी होता है। तो ये आप चारों का जान लीजिए। चलिए, शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या होती है? तो शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय इकाई की बात की जाए तो वाट होती है। हॉर्स पावर जो होता है, हॉर्स पावर किसमें होता है? वाट में होता है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, इसका अंतर्राष्ट्रीय इकाई वाट हो जाएगा। ये दो हज़ार R R B J E दो हज़ार उन्नीस में, ग्रुप डी 2018 में दो बार पूछा गया प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कि स्मॉल जी के मान एस I S I इकाई वही है जो डैश की एस आई इकाई होती है। तो स्मॉल जी का जो क्या होता है, स्मॉल जी क्या होता है, स्मॉल जी कहिए या त्वरण कहिए, बात को समझिएगा, ये दोनों का एक ही होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्मॉल जो होता है गुरुत्वीय त्वरण, ठीक है, इसका एक ऐसा यूनिट जो होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और त्वरण का भी क्या होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। दोनों का सेम होता है। ये 2018 ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि newton metre square per KG square, ये लिखा गया है newton metre square per KG square का ऐसा इकाई क्या होगा। तो newton metre per second square का जो होता है ये आपका गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक जो नियतांक होते हैं, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक जो होता है जिसे six point six seven into ten to the power minus eleven, यानी कि जो कैपिटल जी होता है उसका मान, तो ये क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियतांक होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ग्रुप डी में पूछा गया है। कभी-कभी कैपिटल जी का जो मान होता है ये डायरेक्ट पूछ ही लिया जाता है, ठीक है। इसका विमीय सूत्र भी पूछा जाता है कैपिटल जी का, तो ये आपका होता है M minus one L three T minus two, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा कि प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या होती है। तो प्रतिरोधकता का एसआई यूनिट होता है ओम मीटर। क्या होता है, ये ओम मीटर होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, प्रतिरोधकता का मान जो होता है ये पदार्थ की प्राकृतिक और तार पर निर्भर करता है। चलिए भार की एसआई इकाई डैश की एसआई इकाई के बराबर होती है। तो भार के एसआई इकाई जो होती है ये किसके बराबर होती है, तो भार की एसआई इकाई होती है ये बल के एसआई इकाई के बराबर होता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए ये भी ग्रुप डी 2000, यानी जितने भी प्रश्न है ये सब हर एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न, डैश चाल के अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है। तो चाल के अंतर्राष्ट्रीय एसआई क्या होता है? मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। किलोमीटर प्रति घंटा नहीं होता है, मीटर पर सेकंड चाल की अंतर्राष्ट्रीय इकाई होती है, ठीक है। चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर आपका हो जाता है दूरी बट्टे में समय। क्या होता है? दूरी बट्टे में समय, ठीक है। तो मीटर पर सेकंड हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से किन दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है, किसका एक ही है, हमसे ये पूछा गया है। तो यहाँ पे देखेंगे दाब, बल, बल और उत्क्षेप, बल और गति और बल और भार, किसका एक ही होता है, हमसे यही पूछा गया है। तो भार और बल का जो, भार और बल का जो होता है ये दोनों का सेम होता है। बल और भार का जो होता है ये सेम होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। दाब और भार, इसका देखा जाए तो दाब का क्या होता है? पास्कल। दाब का क्या होता है? पास्कल होता है। और उत्क्षेप बल भी यहाँ पे दे रहा है, उत्क्षेप बल का भी यही होता है, ठीक है। यानी कि बल और भार ही का हो जाएगा दोनों, ये दोनों हो जाएगा, बी और डी दोनों हो जाएगा। उत्क्षेप बल भी वही होता है, भार बल या उत्क्षेप बल वही एक ही होता है। बाल बल भार और उत्क्षेप बल ये दोनों एक ही होता है। यहाँ क्या हो जाएगा? दोनों आपका ऑप्शन बी और डी दोनों सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर निम्नलिखित में से किसकी इकाई होते हैं? मीटर पर सेकेंड क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, डैश की एसआई इकाई जूल पर सेकेंड होता है। तो किसका जूल पर सेकेंड किसका होता है? तो ये आपका शक्ति का जो होता है ये जूल पर सेकेंड होता है, यानी कि P बराबर क्या होता है? W बटा में T, तो शक्ति हो जाएगा। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, डैश की एसआई यूनिट, डैश की, एक मिनट, ये आपका थोड़ा सा दिक्कत कर दिया है, ये आपका यहाँ से खुलना पड़ गया, स्टॉप हो गया है, ठीक है। हम्म, ये है तो लॉक करेंगे, फिर पीपीटी में आएंगे। हमसे यही पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर हम लोग सैंतालीस देखने वाले थे कि डैश की इकाई यूनिट क्या होती है, एसआई यूनिट। थोड़ा सा इसको कलर ले लेते हैं। हम्म, तो डैश की एसआई यूनिट, एसआई इकाई न्यूटन होता है। तो किसका एसआई यूनिट जो है ये न्यूटन होता है। तो वजन और बल का जो होता है एसआई यूनिट न्यूटन होता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत धारा की एसआई इकाई क्या होती है। तो विद्युत धारा की एसआई यूनिट क्या होती है, एम्पियर होता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। विद्युत धारा यानी कि आई बराबर क्या होता है, आई बराबर हो जाता है क्यू बटे में टी, यानी कि आवेश बट्टे में समय, तो इसका हो जाता है एम्पियर। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा। कि डैश की एसआई इकाई एम्पियर होती है, किसके एसआई एम्पियर होती है? तो अभी हमने देखा है विद्युत धारा का, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर होगा। इसके पहले वाला क्वेश्चन यही था, आई बराबर क्या था, क्यू बटा टी। हम क्या लिखे थे, आई बराबर क्यू बटा टी, यानी कि जो धारा होता है विद्युत धारा बराबर आवेश बटा समय, उसका क्या होता है, एम्पियर होता है। तो ये एम्पियर किसका होता है, तो विद्युत धारा का होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि डैश की एसआई एसआई इकाई वोल्ट होता है, तो किसका एसआई इकाई वोल्ट होता है, तो विभवांतर का जो एसआई इकाई होता है ये आपका विभवांतर का वोल्ट होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। विभवांतर बराबर क्या होता है, तो प्रतिरोध और विद्युत धारा का गुणनफल जो होता है ये विभवांतर कहलाता है। चलिए कूलाम की एसआई इकाई क्या होती है, तो कूलाम की एसआई यूनिट विद्युत आवेश का, विद्युत आवेश का कूलाम होता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, त्वरण की एसआई इकाई क्या होती है, तो त्वरण का क्या होता है जी, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए 2018 में तीन बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए निम्न में से कौन सी तापमान की एसआई इकाई है, तो तापमान की एसआई इकाई क्या होती है, तो केल्विन होता है। तापमान का केल्विन होता है, एसआई इकाई तापमान का क्या होता है, केल्विन होता है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या होती है, तो ये आपका होता है दाब, दाब का होता है। प्रेशर बराबर क्या होता है, फोर्स बट्टा एरिया, पी बराबर क्या हो जाता है, फोर्स बट्टा में एरिया, तो फोर्स का क्या हो जाता है न्यूटन और एरिया का मीटर स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि भार की एसआई इकाई वही है जो डैश की एसआई इकाई है, यानी कि भार की एसआई इकाई वही है जो डैश की है। तो भार और बल का क्या होता है, समान होता है। हमने इससे पहले कुछ क्वेश्चन किया है उसमें देखे हैं, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, दी गई भौतिक राशियों में से क्या सापेक्ष राशि नहीं है, सापेक्ष राशि नहीं है, तो समय जो होता है ना ये सापेक्ष राशि नहीं होता है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी वेग, त्वरण और दूरी क्या होता है, ये सापेक्ष राशि होता है, क्योंकि समय भौतिक राशियों में सापेक्ष राशि नहीं होता है। इसका कारण यही होता है कि समय किसी भी भौतिक राशि पर क्या होता है, निर्भर नहीं करता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से किस राशि के लिए मात्रक नहीं है, तो मात्रक किसके लिए नहीं है, घनत्व, बल, संवेग, इन सभी के लिए अपेक्षित घनत्व के लिए कोई मात्रक नहीं है, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस युग्म की इकाइयां समान नहीं होती है, किस युग्म की इकाई जो है ये समान नहीं होती है, तो चाल और वेग, दूरी और विस्थापन, कार्य और ऊर्जा, बल और दाब। बल और दाब का जो इकाई होता है ये समान नहीं होता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सभी का देखा जाए तो बल का ऐसे मात्रक न्यूटन होता है, या कोई ये किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, ऐसे दाब का ऐसे मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल होता है। चलिए नेक्स्ट, ओम मीटर की इकाई क्या होती है? तो ओम मीटर की इकाई प्रतिरोधकता होता है, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओम मतलब प्रतिरोधकता, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से रो बराबर क्या होता है? रो बराबर होता है आर ए बाई एल। क्या होता है? ओम मीटर प्रतिरोधक की ऐसे इकाई एक मीटर लंबे किसी पदार्थ का टुकड़ा या जिसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक वर्ग मीटर होता है, तब पदार्थ के उस टुकड़े का प्रतिरोधकता जो कहलाता है प्रतिरोधकता कहलाता है। चलिए, मंदता की इकाई अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या होती है? मंदकता, देखिए ऋणात्मक त्वरण को हम लोग मंदन कहते हैं, ऋणात्मक त्वरण को मंदन कहते हैं, तो उसका भी क्या हो जाएगा? त्वरण का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, तो इसका भी आपका क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही हो जाएगा। चलिए ये यहाँ दिख रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि निम्नलिखित में से, देखिए फिर गड़बड़ हो गया, क्या कहें, परेशान हो जा रहे हैं कभी-कभी। वेट एंड वॉच। तब तक आप लोग लाइक कर दीजिए वीडियो को, ठीक है, क्योंकि आप लोग तो कंजूसी बहुत करते हैं लाइक में, पता ना लाइक करने में आपको कंजूसी क्यों लगता है। आपके लाइक से कुछ नहीं होने वाला, मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं अपने मोटिवेशन के लिए आपसे लाइक करवाता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा निवेदन है, लाइक वाइक किया कीजिए और अपने इस भाई को सपोर्ट किया कीजिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, थोड़ा सा हमको और पीछे जाना होगा। ये हो गया है कि निम्नलिखित में से किन युग्मों की ऐसा इकाइयाँ समान हैं। ऐसा इकाई किसका समान है? बल दूरी का, संवेग बल का, बल और दाब का, कार्य और ऊर्जा का। तो कार्य और ऊर्जा का ऐसा इकाई जो होता है ये आपका समान होता है। क्या होता है? दोनों का जूल होता है, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? कार्य का मात्रक जूल होता है, इसे संपेक्ष में क्या कहते हैं? जे से निरूपित करते हैं। और ऊर्जा का मापन भी जूल में किया जाता है, तो दोनों आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए ग्रुप डी में 2018 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए एक पास्कल बराबर क्या होता है? तो एक पास्कल बराबर एक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, एक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, तो कह सकते हैं कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित का सही मिलान करिए। सही मिलान करना है। वाट, किलोवाट, एक किलोवाट, एक हॉर्स पावर। एक हॉर्स पावर बराबर क्या होता है? सात सौ छियालीस वाट होता है, तो ये आपका डी से डी यहाँ मैच कर गया, चार का डी हो गया। वाट बराबर क्या होता है? तो वाट बराबर होता है newton metre per second. Newton metre per second क्या हो जाता है? आपका वाट होता है। तो ये क्या हो जाएगा? वाट का आपका हो जाएगा एक वाट हमसे पूछ रहा है कि उसका यूनिट क्या होता है, वाट का होता है न्यूटन मीटर पर सेकेंड होता है वाट का। तो यहाँ हम देखेंगे तो किलो वाट का क्या हो जाएगा, एक हज़ार वाट। किलो वाट यानी एक हज़ार वाट, किलो का मतलब क्या, एक हज़ार वाट हो जाएगा। तो यहाँ पे दो का तो सी हो जाएगा। तीसरा का देखेंगे एक किलो वाट, एक किलो वाट में three point six into ten to power six joule होता है, तो ये थ्री पॉइंट सिक्स जूल, तो डब्ल्यू का क्या हो जाएगा, यानी कि वन का ये हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है, एक किलो वाट आवर बराबर three point six into ten power six joule होता है। और किलो वाट का मतलब हो गया एक हज़ार वाट और वाट का मतलब हो गया एक नैनोमीटर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि विद्युत धारा की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या होती है। तो विद्युत धारा की अंतर्राष्ट्रीय इकाई जो होता है ये एम्पियर होता है, इसके पहले हमने देख लिया है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। तरंगदैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, तो तरंगदैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक जो होता है ये अब क्या होता है, मीटर होता है। तरंगदैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, मीटर होता है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो इकाई जो होता है मोल, किसी भी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए मोल इकाई का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा ऐसा इकाई में मोल का प्रतीक है? मोल का प्रतीक एम ओ एल है, क्या है, एम ओ एल मोल, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, विद्युत ऊर्जा व्यय का वाणिज्यिक मात्रक क्या होता है? तो विद्युत ऊर्जा वाणिज्यिक मात्रक किलो वाट आवर में होता है। क्या होता है, विद्युत ऊर्जा का व्यय जो होता है ये किलो वाट आवर में होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मात्रक कुलाम पर सेकेंड का दूसरा नाम क्या होता है? तो मात्रक कुलाम पर सेकेंड का दूसरा नाम देखा जाए तो ये आपका क्या हो जाएगा, एम्पियर हो जाएगा, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, तरंग वेग का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो तरंग वेग का ऐसा ही मात्रक मीटर पर सेकेंड में होता है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्वनि प्रदूषण डैश में पाया जाता है। ध्वनि प्रदूषण जो होता है ये हमेशा डेसिबल में पाया जाता है। ध्वनि की बात की जाए तो ध्वनि को हमेशा डेसिबल में मापा जाता है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ध्वनि की प्रबलता डैश में मापी जाती है। ध्वनि की प्रबलता जो है ये डेसिबल में मापी मा, मापी जाती है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए एनटीपीसी 2021 में भी पूछा गया प्रश्न है। एक एटमॉस्फेयर बराबर कितना होता है? ये फिर क्यों गड़बड़ हो जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा, बार बार वो भाग जा रहा है। तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए जो लोग लाइक नहीं किए हैं, ठीक है। चलिए फिर हम यहाँ आ गए।
चलिए हम यहीं पे थे, ठीक है। ये क्वेश्चन एक एटमॉस्फेयर बराबर हमको बताना था कि एक एटमॉस्फेयर जो होता है ये किसके बराबर होता है, ठीक है। चलिए एक एटमॉस्फेयर जो होता है ये किसके बराबर होता है, तो ये जो होता है 1.01 into ten to the power five pascal के बराबर होता है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये ग्रुप डी 2018 में दो बार पूछा गया है। एक हॉर्स पावर किसके बराबर होता है, तो एक हॉर्स पावर 746 वाट के बराबर होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 746 वाट को क्या कहा जाता है, तो एक हॉर्स पावर कहा जाता है, यानी कि एक हॉर्स शक्ति कहा जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक डायोप्टर डैश के बराबर होता है, तो एक डायोप्टर जो होता है ये आपका एक मीटर, एक मीटर इन्वर्स जो होता है इसके बराबर हो जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, एक मीटर किसके बराबर होता है, तो एक मीटर जो होता है ten to the power six micron के बराबर होता है। तो यहाँ ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक मीटर जो होता है, एक मीटर की बात की जाए तो ये ten to the power three M M के भी बराबर होता है। नेक्स्ट, परमाणु त्रिज्या डैश में मापी जाती है, तो परमाणु त्रिज्या जो होता है ये नैनोमीटर में मापी जाती है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रदीप्ति यानी इल्यूमिनेंस की माप निम्नलिखित में से किसके उपयोग में किया जाता है, तो ये किसके उपयोग में किया जाता है, तो यह लक्स मीटर के उपयोग में। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। एक लक्स मीटर बराबर होता है एक ल्यूमेन, एक ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर। क्या होता है, एक ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर। चलिए, एक किलोवाट आवर किसके बराबर होता है, तो एक किलोवाट आवर जो होता है ये आपका देखिए, ये इतना सीट में पूछा गया, बात को समझिए। एक किलोवाट आवर का मतलब होता है एक हजार वाट, एक हजार वाट गुना आवर को अगर मिनट में सेकेंड मिनट में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, साठ मिनट। यानी एक किलोवाट यानी कि एक हजार वाट गुना साठ मिनट। एक किलोवाट का मतलब हो गया एक किलोवाट, एक किलोवाट गुना ये आपका आवर यानी कि घंटा, ये कितना हो जाएगा एक हजार गुना साठ मिनट। अब एक हजार को जूल पर सेकेंड में बदलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक हजार जूल पर सेकेंड इंटू साठ गुना साठ, ये यहाँ से बदल के आ जाएगा छक्का छत्तीस, यानी कि एक हजार गुना छत्तीस सौ जूल, यहीं से ये निकल के आता है। अगर हम कह देंगे तो three point six into ten to the power six joule जो है यहीं से निकल के आता है। तो हम कह सकते हैं three point six into ten to the power six joule, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, एक किलोवाट घंटा ऊर्जा डैश के बराबर होता है, तो एक किलोवाट घंटा ऊर्जा जो होता है ये किसके बराबर होता है?
एक किलोवाट, अभी हमने देखा है एक किलो, किलोवाट आवर जो होता है ये किसके बराबर होता है, ठीक है, ये हमने अभी देखा है। तो ऊपर वाले में देखा है तो वो क्या, क्या हम लिखे थे, three point six into ten to the power six joule. अगर हम इसे छत्तीस कर दें तो ये दस के पावर, पावर पाँच हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे पाँच जीरो हो जाएगा, तो पाँच जीरो इसी में है, तो थ-, तीन लाख, अ, कितना हो जाएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख छत्तीस लाख जूल। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि एक किलोवाट क्या होता है, तो एक, एक हजार जूल पर सेकेंड के बराबर होता है एक किलोवाट। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। 5.5 किलोवाट आवर जो है ये किसके बराबर हो जाएगा, तो एक किलोवाट बराबर कितना होता है, एक किलोवाट आवर बराबर होता है three point six into ten to the power six joule. अब इसको गुना कर देंगे हम किससे, 5.5 से। जब 5.5 से गुना करेंगे तो ये आपका आ जाएगा उन्नीस पॉइंट आठ into ten to the power six, यानी कि ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न 5.6 इंटू 5.6 किलोवाट आवर का मतलब क्या हो जाएगा, हमने क्या देखा है यहाँ पे कि एक किलोवाट बराबर three point six, three point six into ten to power six joule होता है। अब इसमें 5.6 के गुना कर देंगे तो ये आपका जाकर ये बीस पॉइंट टू, बीस पॉइंट वन सिक्स के बराबर आ जाएगा। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक न्यूटन बराबर क्या होता है, तो एक न्यूटन बराबर होता है, बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुना त्वरण, यानी कि एक न्यूटन बराबर हो जाएगा एक किलोग्राम इंटू एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। एफ बराबर क्या होता है, एम इंटू ए होता है। एफ क्या हो जाएगा, बल आपका क्या हो जाता है, न्यूटन में होता है, तो एक न्यूटन बराबर क्या हो जाएगा, एक, एक किलोग्राम इंटू एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक न्यूटन बराबर यहाँ भी पूछ रहा है क्या होता है, एक न्यूटन बराबर एक किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए 4.6 किलोवाट आवर किसके बराबर होता है, देखिए फिर ही भाग गया, क्या कहिए परेशान हो गए। खैर कोई बात नहीं है, इस चीज़ को आप, मुझे आशा है कि आप थोड़ा सा समझ, अच्छे से समझ रहे होंगे कि यहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, ये ठीक हो जाएगा आने वाले दिनों में, ठीक है। तो यहाँ थे हम 4.688 में थे, यस 88 में थे। चलिए 88 में हम यहाँ देख लेते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है, कि अगला प्रश्न जो है 4.6 किलोवाट जो है ये आपका 4.6 किलोवाट बराबर क्या हो जाएगा। हमने क्या देखा था, अभी आप लोग देखे होंगे कि एक किलोवाट बराबर कितना होता है, तो 3.6, एक किलोवाट बराबर होता है 3.6 into ten to the power six joule. तो इसमें 4.6 से गुना कर देंगे तो ten to the power six joule तो आएगा, तीन चौके बारह यानी बारह से ज़्यादा आना चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि ये आपका आ जाएगा सोलह पॉइंट फाइव सिक्स जूल आ जाएगा। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट टू किलोवाट आवर में क्या हो जाएगा, तो एक किलोवाट में होता है थ्री पॉइंट सिक्स, तो थ्री पॉइंट सात दूनी चौदह यानी कि सेवन पॉइंट टू। तो हम कह सकते हैं कि टू किलोवाट में आपका हो जाएगा seven point two into seven ten to power six joule. तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से फोर पॉइंट टू किलोवाट में क्या हो जाएगा, देखिए फिर भाग गया, उफ पता ना क्या हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, परेशान हो गए हैं, ये लॉक नहीं हो रहा, समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। थोड़ा सा इसको हम देखते हैं कि इसे किस तरीके से क्या किया जाए। लॉक तो कर दिए हैं, अब ये समझ में नहीं आ रहा है, तो हम भी थोड़ा सा नए हैं तो आशा करता हूँ नहीं इसको लॉक करना होगा, फिर यहाँ से प्ले करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे, ठीक है। चलिए four point two, four point two kilowatt hour में कितना हो जाएगा। अब देखिए हम क्या जानते हैं कि थ्री पॉइंट सिक्स एक किलोवाट में क्या होता है, three point six into ten power six, तो फोर पॉइंट टू में क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट टू से गुना कर देंगे, यानी कि हम कह सकते हैं कि फोर पॉइंट टू किलोवाट में ये आपका पंद्रह पॉइंट वन टू सिक्स के आसपास आ जाएगा। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रकाश वर्ष द्वारा किसे मापा जाता है, तो प्रकाश वर्ष की जो मापा जाता है, प्रकाश वर्ष द्वारा दूरी को मापा जाता है, तो ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक नैनोमीटर बराबर क्या होता है, एक नैनोमीटर बराबर क्या होता है, deci centi milli micro nano. एक नैनोमीटर यानी कि ten to power minus nine metre होता है, तो टेन टू नाइन, तो ये कह सकते हैं ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी नहीं, सॉरी सॉरी बी नहीं, ये तो ऊपर जाकर प्लस में हो जाएगा। एक नैनोमीटर में ten to power minus nine होता है, तो टेन टू माइनस कब आ जाएगा, जब नीचे रहेगा, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक कूलाम पर सेकेंड किसके बराबर होता है, तो एक कूलाम पर सेकेंड जो होता है ये एक एम्पियर के बराबर होता है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप जानते हैं कि आई विद्युत धारा यानी कि आई बराबर क्या होता है, क्यू बट्टे में टी, तो यहीं से आता है ये। चलिए, एक पिकोमीटर, एक, एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है, एक पिकोमीटर जो है ये किसके, एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है? तो एक पिकोमीटर जो होता है टेन टू पावर माइनस बारह मीटर के बराबर होता है। तो ऑप्शन सी आपका क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, atto, ये सभी आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप ये कर सकते हैं। एक जूल जो होता है ये किसके बराबर होता है? एक जूल जो होता है ये एक न्यूटन इंटू एक मीटर के बराबर होता है, क्योंकि जूल बराबर यदि एक न्यूटन का बल द्वारा किसी वस्तु का बल की दिशा में एक मीटर का विस्थापन होता है तो हम क्या कहते हैं कि किया गया कार्य एक जूल कहलाता है। तो एक न्यूटन इंटू एक मीटर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, एक विशेष घर में पाँच दिनों में सौ इकाइयों की खपत है, यदि ऊर्जा को जूल में परिवर्तित किया जाए तो ये कितनी होगी? ये ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। एक यूनिट की बात की जाए, एक यूनिट की बात की जाए, एक यूनिट की अगर हम बात करते हैं तो ये एक किलोवाट आवर में कितना होता है? Three point six into ten power six joule होता है। एक इकाई यानी कि एक किलोवाट। अब सौ यूनिट है तो इसमें सौ से गुना कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? सौ से अगर हम गुना करेंगे तो ये आ जाएगा three point six into ten to the power eight joule. Option कौन हो जाएगा? Three point six into ten eight joule, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है। तो हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापा जाता है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये एनटीपीसी 2021 में पूछा गया प्रश्न है। वायुमंडल की आर्द्रता जो होती है ये आपका हाइग्रोमीटर से मापा जाता है, वस्तु का ताप थर्मामीटर से मापा जाता है और द्रवों का घनत्व हाइड्रोमीटर से मापा जाता है और उसमें विकिरण बोलोमीटर से मापा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? तो पनडुब्बी में प्रयोग क्या किया जाता है? तो पनडुब्बी में पेरिस्कोप क्या किया जाता है? पेरिस्कोप को पनडुब्बी में उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए बैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। बैरोमीटर एक वायु दाब मापी यंत्र होता है जिसके द्वारा वायुमंडल के दबाव को क्या किया जाता है? मापा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है? हमने अभी क्या देखा है? बैरोमीटर का। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये एनटीपीसी 2021 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट, सूरज को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो सूरज को देखने के लिए हेलियोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, विभवांतर को मापने के लिए डैश उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो विभवांतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, विभवांतर को मापने के लिए डैश उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो विभवांतर को मापने के लिए क्या किया जाता है? वोल्ट मीटर का। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सर्किट में बिजली के प्रवाह का पता लगाने हेतु निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो उसमें किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो गैल्वेनोमीटर लगाया जाता है बिजली के प्रवाह को पता करने के लिए। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है।
अगला प्रश्न है कि एक सॉफ्ट के आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए डैश का इस्तेमाल किया जाता है। तो किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो टेकोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि विभव मापी यानी कि पोटेंशियोमीटर मूलतः एक क्या होता है? तो ये विभव मापी जो होता है ये एक मापन उपकरण होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से डैश अदिश राशि नहीं है, क्या इसमें से अदिश राशि नहीं है? हमसे यही पूछ रहा है। तो क्वेश्चन कहाँ आ गया? कुछ क्वेश्चन मिसिंग हो गया। चलिए, निम्न में से अदिश राशि नहीं है पूछ रहा है, इसमें से क्या जो है अदिश राशि नहीं है? तो अदिश क्या होता है ये हमको पूछ रहा है। अदिश जो है, बल जो होता है ये अदिश राशि नहीं होता है, क्योंकि बल एक सदिश भौतिक राशि होता है, तो ये सदिश अदिश नहीं होगा। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं कि कार्य में डैश कोई दिशा नहीं होता, केवल परिणाम। कार्य में क्या होता है? तो कार्य में कोई दिशा नहीं होता है, केवल परिणाम होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहीं तक क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन मिसिंग हो गया है, डिलीट हो गया है, आशा करता हूँ उसको लेके मैं आ जाऊँगा। तो चलिए, अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।